जिसना से हमने बात भी कि जब हर चार्ड जो है वो एक इलेक्टिक फिल्ड रहता है और हर चार्ड इलेक्टिक फिल्ड के अंदर मूव करेगा उसका कोई नो कोई इलेक्टिक पोटेंशनल होगा तो आज हम यही रिलेशन देखते हैं कि आंकर वी और एक अंदर रिलेशन है क्या आज इनके रिलेशन के बारे में दिस्कुस करते हैं कि इनके दम्यान आपर क्या रिलेशन है लेट से कि हमने कहते हैं इस तरीके से कि यह हमारे पास एक प्लेट है एक यह प्लेट है हमारे पास और एक यह प्लेट है इन दोनों प्लेट को हम लोग बैटरी के साथ कनेक्ट कर देते हैं इस तरीके से कि इसे मैंने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से और यह बड़ी प् अंगल मिमनल को इस अंगे मर्ना करती है और इस तरीके से लिए बैटरी के समगल बन ज़ीधा अब हमारा पॉज्टिफ टर्मिनल पॉसुछ मन के साथ जुड़ी हुई प्लेट के उपर हमारे पॉसुटिफ चाहर Walmart चाहर जाता है इस तरीके से पूरी के पूरीट के उपर यह हमारी पर उस भाइड चार्ज आजाता है अगर इस चीज़ को देखा जाए तो यहां पर मैं कहती तो मैं एक अन्हूर्ट चार्ज Q-Node है जो हिसके पॉईंट P-P outside यहां पर a Q-Node चारज्ज होने की विजा से लिश्च फील्ड है यहां ऑगे वह इस तरह से आती है छो है कि आ टब काकु कि देटीड या न्यत्तित हुगर की अनला में अर्फूर नीद्टूर रीपन होत हग और कोल किधिक आपनPay आप लेक्षार और अल्ग कायी इस नाल के टब करता यह है इस प्लेट के अपर और इस प्लेट के उपर जो वाल्टिछ है उसे मैं वी ए का नाम के देती है अब अगर मैं यह कहूं कि मेरा यूनिर चार्ज की नोड जो है वो पॉइंट पी से मुवमेंट करता हुआ पॉइंट बी की तरफ जा रहा है यानि कि वो इस तरह से करता है इस तरह इस तरह से इस का डिस्प्लेश्बींटि इस डारेक्षन में आ जाता है लेकिन सब्सक्रैक्न तो हमारी electric field line की direction downward है और जिस direction में electric field line होती है उसी direction में electrostatic force act करती है इसका मतलब हुआ कि इस charge q knot पर जो electrostatic force act कर रही है वो downward direction में इस तरीके से है क्योंकि electric field की direction हमेशा electrostatic forces के direction के similar होती है अब electric field line यानिकि electric intensity की बात कर रही हुँ न electric incentive किसी भी point पर represent करने के लिए electric intensity को हमें electric field line लगाना पड़ती है और electric field line की direction हमेशा electrostatic force के similar होती है वो electrostatic force जो इस q knot charge पर act कर रही है अब हमारी electrostatic force downward है और इस charge में upward direction ट्रावल करने है अपर डिरेक्शन में यह जा रहा है कि displacement ट्रावल तो इस तरीके से इन दूनों के दर्मयान जो angle है वो 180 का आ जाता है इसका मतलत है कि एकर में यह कहूं कि मुझे q knot charge पर करने माला work done find out करना है कि इस पर कितना work किया जा रहा है या कि कितना work कर रहा है तो वो work done इस तरह पर calculate किया जा सकता है कि work done हमेशा हमें मालूम है कि force into d का product होता है और d के साथ हम लोगों को cos theta भी लगाना पड़ता है क्योंकि यह force और d का product है dot product है इन दोनों का displacement का और force का अब अब मैं F की जगा यहां पर electrostatic force लगा दूँ और d की जगा जो displacement हमारा travel किया जा रहा है उससे लिख दूँ और हमारा जो cos theta है इस तरीके से अगर आप इस 180 से continuous है तो हमें इसे एक दफ़ा दुबारा देख लेते हैं हमें मालूम है कि हमारी electric pure line हमेशा positive से negative की तरफ होंगी इन्हें हम लोगों ने इस तरह से drop कर लिया अब हमने कहा कि हमने voltage यानि कि बी ए प्लेट के नजबेग यहां पर यानि कि यहां यहां पर हमने एक point suppose कर लिया P इस point B पर इस प्लेट के उपर जो voltage है वो B A voltage है यह point है वो कम voltage से VB voltage जो के positive charge का voltage है वो ज्यादा है उसकी तरफ movement जो करता है तो charge उपर की तरफ जाना जा रहा है तो इसका मतलब इसका displacement अपर डिरेक्शन में है चुकर यह कम voltage से ज्यादा voltage के जा रहा है तो इसका voltage यह potential difference जो है वो VB minus VA है लेकिन electric field line के direction जो के downward है तो जहां पर electric field line के direction होती है electric intensity की direction होती है similarly उसी direction में electrostatic force की direction है उस electrostatic force की जो इस charge Q not correct कर रही है तो इस तरीके से D और FE के दर्यान जो एंगल है वो 1 AP आ जाता है अब जो electric field या electric intensity है किसी भी electric field के अंदर अगर electric intensity को आपको represent करना हो formula के पौर में तो आपको पता है कि electric intensity किसी भी unit Q not charge पर अमल करने वाली electrostatic force होती है इन दोनों को जो ratio है वो electric intensity के एकवल होती है अब अगर मैं यहां से FE का formula निकाल लो यानिकि electrostatic force का तो यह हमारी E into Q not के एकवला जाती है क्यों नहीं मैं इस E into Q not को इस वाली जगा पर place कर लूँ जो के FE है तो इस जगा पर place करने से मेरे पास जो work done है वो इस तरह से आता है कि minus FE into D है अब FE की जगा मैं यहां पर E into Q not लगा लो तो यहां पर E into Q not लगाने से मेरे पास work done का जो new formula बनेंगा वो minus E Q not into D आ जाता है अगर मैं इसे थोड़ा से अरेंज करके इस तरह के से लिखूं कि Q not को W के नीचे ले जाओ work done के नीचे तो work done divided by Q not is equals to minus E into D और इस चीज़ के बारे में भी आप जानते हैं कि जब भी किसी Q not charge पर कोई ना कोई work done किया जाए तो इसे हम लोग कहते हैं कि यह electric potential है उस Q not charge का तो अगर मैं इसे यहां पर W divided by Q not को B लिखनू तो इसे मेरे पास formula पर कोई B जो परक है वो नहीं पढ़ता क्योंकि मुझे मा तो इस तरीके से मेरे पास जो voltage और electric intensity के दर्मया relationship निकलता है वो यह है कि V is equals to minus ED होता है अब चुके हम लोगों ने बात की कि कि हमारे पास एक point एक positive charge है Q अब इस Q positive charge के उड़ा से जो electric field है वो इस तरहीं किसे है और electric field के अंदर मेरे पास लग से कि एक और point है जो इसली movement का जाता है तो इसका जो potential difference है वो जलता भी आ जाता है इसका मतले लिए इस point से अपना जो पास ला है वो ट्रावल करना शुरू किया है और वो इस point तक पहुंचा है अब इस point तक जादे जादे इसमें कुछ ने कुछ तो distance travel किया है ना उसे मैं लग से कह देती हूं कि यह हमार अगर मैं इस तरीके से लिखूँ कि जगा मैं डेल्टा भी लिखना हूं और माइनस सी और बी के जगा मैं यहां पर डेल्टा डी लिखना हूं तो इससे मेरे पास formula पर तो कोई फरक ने पड़ेगा लेकिं इससे जाए मेरा formula मजीद जो है वो simplify हो जाता है कि मैं दो एक यू जो distance है वो डेल्टा डी है तो इस तरीके से अगर मैं सिर्फ एक लिए relationship में कालो यह के लिए तो यह को मैं इस तरहां से लिख सकती हूं कि यह है वो minus delta V divided by delta D यह जो cheese है इस चीज़ को मैं इस तरहां से रिप्रेजन करती हूं कि यह हमारे पास लपस किसी इस कलर से कहले हूं यह हमारे पास जो delta V divided by delta D है इसे हम जो physics में कहते हैं कि जब भी कोई चीज़ किसी भी distance से device हो यानि कि यहां पर कोई भी चीज़ है आपके पास किज़से कि यहां पर A है, B है, something है यहां पर A है, B है, C है कुछ भी है कोई भी चीज़ है force हो सकती है, voltage हो सकती है कोई भी हम किसी distance से divide होती है, यानि कि delta D से divide हो तो इस चीज़ को आप gradient of A, B या सी कहेंगे, जैसे कि हम लोगों ने यहां पर voltage को divide किया है distance से, तो हम लोग इसी तरह पर कह सकती है कि हमारी electric intensity है, वो minus gradient of V है, यानि कि हमारी electric intensity minus gradient of V, electric voltage, electric potential आजाती है, या हमारा electric potential जो है, वो minus ED के equal आजाता है, तो यह दोनों formula जो है, यह कापत में relationship बताते हैं, अगर आप इसे मज़ीद भी simplify करना चाहिए, तो आप यह भी कह सकते हैं, कि मैं delta D की जगा delta R लग सकता है, यानि कि इन दोनों आपके पास जो point है, अगर आप delta D की जगा बास situation हो सकते हैं, तो इसमें बास जगों पर आपको delta D की जगा delta R लगाना पड़े, तो चुके R वी एक distance होता है, और D वी एक distance है, दोनों distance के ही terminology है, तो किसी भी चीज़ को जब आप distance से divide करते हैं, तो उसे आप gradient of that thing कह सकते हैं, जिस जिसको भी आप divide कर रहे हैं, distance से, D से, या radius R से, तो उसे आप gradient of ABC कह सकते हैं, जिस भी चीज़ को आप divide कर रहे हैं, यानि कि distance में आप delta D भी लिख सकते हैं, आपके पास हो सकता है, radius हो, तो आपको delta R भी लिखना पड़े, तो इस से फरक नहीं बढ़ता, बस हमें ये चीज़ को समझना है, कि जब भी को यहां कि फासले से तक्सीम हो, फासले से divide हो रही हो, तो उसे हम लोग gradient of लिखते हैं, और जिस चीज़ को divide करेंगे, उस चीज़ का gradient बन जाएगा, जैसे कि यहां पर voltage को, electric potential को हम लोगा है, V को divide किया है, तो इसे मैं gradient of V कह सकते हूं, इसका मतलब है, electric intensity E का relationship यह आजाता है, कि वो minus gradient of V के equal है, और जो हमारा V है, वो इसके equal आजाता है, कि वो minus ED के equal आजाता है, तो इस तरह कि दोनों relationship को हम इस्तमान कर सकते हैं, तो इसका मतलब है हम यह कह सकते हैं, कि हम लोगों को ने relationship find out करना सीख लिया है, हमें पता चल गया है, कि V और E के तर ने relation क्या है, V जो ह है, वो minus ED के भी equal है, और जो हमारे पस E है, वो minus V gradient of V है, यहां पे gradient of V है, अगर हमें इस चीज़ को शुरू में ही कह देती ही, तो हमें यह समझना difficult हो जाता, कि आखर gradient है क्या, लेकिन पहले हम लोगों ने इसकी derivation की, और derivation करते हुए, हम लोगों ने यह formula derive किया, और इस formula स ने इन दोनों का relationship निकाल लिया, V का E के साथ और E का V के साथ, तो होपस हो आपको इन दोनों का electric voltage V का और electric intensity E का आपस में relationship समझा गया, कि किस तरह से एक field में, एक electric field के अंदर E भी present होती है, और उसी electric field के अंदर movement करते होए, चार्ज के ओपर electric potential V भी मज़ूद होती है